नमस्कार मित्रो मित्रो आजना वीडियो मां आपने वाद करवानी छे DC संट जन्रेटर वीशे अगावना वीडियो मां आपने DC सिरीस जन्रेटर वीशे माहिती मेडवी चुकिया छिए तेनी characteristic, तेनी रच्चना, तेनों कारिय पद्धती, तेनों control वगेरे विशे माहिती मेड़ेवी चुकिया शी तो पन आजना वीडिव मां आपड़ें माहिती मेड़ेवी सु DC sound generator विशे नी सर्व करी सु आजनो वीडिव आपड़ें DC sound generator विशे नो तो जे जनरेटर ना फिल्ड वाइंडिंग ने आर्मेचर वाइंडिंग साथे पेरेलल मां जोडवा मां आवे तेवा जनरेटर ने संट जनरेटर कहवा मां आवे छे रचना विशेवाद करीशू तो आ प्रकार ना जनरेटर नू संट फिल्ड वाइंडिंग सीरिस जनरेटर नी सर्खामणी मां पातडातार नू अने वधारे आटानू होई छे एटले तेनो अवरोद खुब वधारे होई छे तेने फिल्ड पोल पर विट्टाडवामा आवे छे फिल्ड वाइंडिंग अन्ने आर्मेचर वाइंडिंग ना छेडा कनेक्षन माटे बहार ना टर्मिनल बोक्स मा लाववामा आवे छे रचना जोई सको छो तमें DC संट जनरेटर नी सामानिय रिते संट फिल्ड वाइंडिंग ना बे छेडा ने Z औने डबल Z थी दर्शाववामा आवे छे ज्यारे आर्मेचर वाइंडिंग ना बे छेडा ने A औने डबल Z थी दर्शावववामा आवे छे कार्य पद्धती विशे जोई सु आपड़े तो ज्यारे जनरेटर ने चालू करी लोड जोडवामा आवे छे त्यारे तेना पोल मा रेसीडियूल मेगनेट ने कारणे चुम्बकी य फ्लक्स खुब ओचा होवाना कारणे आर्मेचर मा थोड़ा प्रमाणमा EMF उत्पन थाई छे संट फिल्ड आर्मेचर नी पेरलल मा जोड़ायलू होवा थी तेमा विज प्रवाह पसार थसे एटले तेमा चुम्बकी य फ्लक्स उत्पन थसे एटले फड़ी थोड़ू वधारे EMF उत्पन थसे आ रीते उत्तरो तर एटले के स्टेप बाई स्टेप चुम्बकी य फ्लक्स अने तेना कारणे EMF मा वधारो थतो रहे से ज्यारे जनरेटर ने रेटेड स्पीडे पहुचे त्यारे रेटेड EMF उत्पन थसे संट जनरेटर ने लोड जोडी ने चालू करू जोईये नहीं कारण के लोड नो अवरोद उचो होई छे ज्यारे संट फिल्ड नो अवरोद वधारे होई छे एटले वीज प्रवाः संट फिल्ड वाइंडिंग मा ओछो अने लोड मा वधारे पसार थसे कारण के पेरेलल सरकेट ना नियम मुझब आथी फिल्ड वाइंडिंग पूर्ता प्रमाण मा चुम्बकी अक्षेत्र उत्पन करी सकसे नहीं परिण आमे जनरेटर मा एमेप उच्छू उत्पन थसे एटले ज्या सुधी संट जनरेटर रेटेड वोल्टेज उत्पन न करे त्या सुधी तेनी साथे लोड जोडवो जोईये नहीं जनरेटर मा फिल्ड वाइंडिंग नी सीरीज मा एक वेरियेबल रेजिस्टन्स जोडवामा आवे छे तेना द्वारा फिल्ड करन्टनू मुल्य वधारी तेमच घटाडी वोल्टेज कंट्रोल करी सकाई छे संट जनरेटर मा आर्मेचर करन्टने पसार थवाना बे रस्ता होई छे एक लोड मा थईने बिचो संट फिल्ड वाइंडिंग मा थईने एटले आर्मेचर करन्ट ए संट फिल्ड अने लोड करन्टनो सर्वाडो छे खास याद राखवा जेऊ छे के आर्मेचर करन्ट संट जनरेटर नी अंदर संट फिल्ड अने लोड करन्टनो सर्वाडो छे एटले के आई ए बराबर आई एसेच प्लस आई एल हावे तर्मिनल पर मड़ता वोल्टेज कितला होई छे तो के वी टी बराबर आई एल मल्टिप्लाइ बाई आर एल अलेका आई एल गुणिया आरेल हावे आपड़े संट जनरेटर नी केरेक्टरिस्टिक एटले के लाक्षन इकता वीशे माहीती मेडवीशू तो संट जनरेटर नी बे केरेक्टरिस्टिक वीशे जोईशू आपड़े एक छे मेगनेटिक केरेक्टरिस्टिक औने बीजी छे लोड केरेक्टरिस्टिक ते जोईसु आपणे, तो फिल्ड करांट अने उत्पन E-MF वच्चे ना सबंद ने मेगनेटिक केरेक्टरिस्टिक केहवा मा आवे छे। संट जनरेटर मा जेम जेम फिल्ड करांट मा वधारो थतो जाई छे, तेम तेम उत्पन E-MF मा वधारो थतो जाई छे। परन्तु ज्यारे फिल्ड पोल संत्रुप्त अवस्थाए पहुचे छे, तेमा उत्पन थता E-MF नी किम्मत स्थीर थाई जाई छे। फिल्ड करांट विरुद उद्पन E-MF नो आलेक तमें आक्रुती मा दर्सा वेल छे ते जोई सको छो। हवे आपणे लोड केरेक्टरिस्टिक विशे जोई सु। तो लोड करांट अने टर्मिनल वोल्टेज वच्चे ना सबंध ने एक्स्टर्नल लोड केरेक्टरिस्टिक कहवामा आवे छे। जारे लोड करांट अने उत्पन E-MF वच्चे ना सबंध ने इंटर्नल लोड केरेक्टरिस्टिक कहवामा आवे छे। जेम जेम संट जनरेटर पर लोड वधारवामा आवे तेम तेमा उदपण EMF अने टर्मिनल वोल्टेज मा घटाडो थाई छे जो लोड ने फुल लोड करता वधारवामा आवे तो उदपण EMF वोल्टेज वधारे घटेच छे खुबज वधारे लोड जोडवामा आवे तो तेना फिल्ड वाइंडिंग मा पुर्ता प्रमाण मा विज प्रवाह पसार न थवाथी वोल्टेज घटी ने सुन्निय थाई सके छे हवे आपड़े संट जनरेटर ना उप्योग विशे जोईसू तो ज्यां कोंस्टन्ट एले के अच्चड लोड रहतो होई तेवी जग्याए जेमके इलेक्ट्रो प्लेटिंग बेटरी चार्जिंग अने सेंट्री फ्यूगल पंप वगेरे जग्याए तेनों उप्योग करी सकाया हवे आपड़े DC संट जनरेटर नुँ एक उधारण जोईसू चेना द्वारा आपड़े अलग-अलग किम्मतों सोधिसू तो एक संट जनरेटर बसो त्रीस वोल्टेज ना दबा आने 500 एमपियर वीज प्रवाह सपलाई करे छे तेना संट फिल्ड नों अवरोद पच्चास ओहम औने आर्मेचर नों अवरोद 0.03 ओहम छे तो जनरेटर मां उत्पन थता एमफ सोधो तो अहीं आपने सूं-सूं आपेलू छे तो टर्मिनल वोल्टेज बसो त्रीस छे आई एल छे पानसू आर्एसेच पच्चास आर्ए जिरो पोइंट जिरो थ्री संट-फिल्ड वैंडिंग मां वहतो करण्ट एलेक्जिध आई एसेच ब्राबर सूं था से तो बसो त्रीस बाई पचास कारण के संट-फिल्ड वैंडिंग नों अववरोद पकाश चे अने टर्मिनल वोल्टेज बसो 30 छे तो आपणने सिरीज संट फिल्ड वैंडिंग मा वहतो करंड एले का आई एस एज 4.6 एमपियर मडे छे हवे आर्मेचर वोल्टेज ड्रोप आई ए मल्टिप्लाइ बाई आर ए तो 504.6 मल्टिप्लाइ बाई 0.03 एटले के 15.183 शवे ए एटले के एमफ बराबर वी टी प्लस आई ए मल्टिप्लाइ बाई आर ए तो टर्मिनल वोल्टेज बसो 30 वोल्टेज छे अने आर्मेचर करन्ट अने आर्मेचर रेजिस्टन्स 15.133 तो सुन थासे 255.13 वोल्ट तो मित्रो आर इतना है उदारन द्वारापन समझापी आपड़े हवे DC जनरेटर नुँ पेरलल ओप्रेशन करवानु होई त्यारनी वाद करीशू तो AC अथवा DC पावर प्लांट मा एक करता वधारे जनरेटर होई छे आ जनरेटर का तो सिंगल चलावी लोड ने सप्लाई करी सकाई छे अथवा तेमनु पेरलल मा जोडान करी ने लोड ने सप्लाई करी सकाई छे मोटा भागे एक करता वधारे जनरेटर ने पेरलल मा जोडी ने लोड ने सप्लाई आपवामा आवे छे पेरलल जोडान करवाना फाइदा तो वीज सप्लाई नी कंटिन्यूस सर्वीस मड़ी रहे छे जनरेटर मा खामी थाई तो सप्लाई मा खलेल पहुचती न थी डिमांड अनुसार लोड एडजेस्ट करी जनरेटर ने फूल लोड पर चलावी सकाई छे एटले तेनी एफिशेंसी मा वधारो थाई छे कोई जनरेटर मा मेंटनस माटे सटडाउन लेवानू थाई तो लोड एडजेस्ट करी जनरेटर बंध करी सकाई छे जनरेटर नी बैटरी एफिशेंसी माटे संट सीरीज के कमपाउंड जनरेटर पेरलल मा जोडी सकाई छे आवे आपड़े DC संट जन्रेटर नुँ पेरलल ओप्रेसन जोईशु अहीं आपड़े DC संट जन्रेटर नुँ पेरलल ओप्रेसन दर्शावामा आवेलू छे तो एक संट जन्रेटर होई तेनी साथे जो बीजा एक जन्रेटर ने तेनी साथे पेरलल मा जोडवू होई तो आ रीते तमें जोड़ी सको छो एना स्टेप हवे जोईशु अले के कई रीत अपनावामा आवे छे ते जोईए आपड़े तो नमबर बीए जन्रेटर ने प्राइम ओर द्वारा रेटेड स्पीड पर चलावामा आवे छे स्वीच S2 ने क्लोज करवामा आवे छे अने स्वीच S1 ने ओपन करवामा आवे छे अथवा ओपन राखवामा आवे छे ज्या सुधी वोल्ट मीटर जीरो रेडिंग बतावे त्या सुधी नमबर बीए जन्रेटर नुँ एकसाइटेशन वधारवामा आवे छे ज्यारे वोल्ट मीटर जीरो रेडिंग करता आगड रेडिंग बतावे त्यारे त्येने जीरो सेट माटे एकसाइटेशन मा फेरफार करवामा आवे छे त्यार बाद स्वीच S1 ओन करवामा आवे छे आथी जन्रेटर नमबर बे अने जन्रेटर नमबर एकस साथे पेरलल मा जोड़ाई छे तो मित्रो आसा राखू छू के आव वीडियो तमने उप्योगी साबित्थ से जो आव वीडियो तमने पसंद पड़ेलो होई तो आव यूट्यूब चैनल ने सब्स्राइब कर जो नोटिफिकेशन बेल आइकन पर क्लिक कर जो औने लाइक औने सेर कर जो थेंक यू